Hey what's up guys, welcome to the day 7 course और आज बीटों बात करने वाले हैं greedy algorithm के बारे में इसके उपर multiple question करने वाले आने वाली वीडियो के अंदर आज हम देखेंगे activity selection problem या फिर maximum disjoint intervals दौने में से कुछ भी कहलो इसको ये कैसे काम करती है greedy algorithm सही क्यों solve होती है इसका proof भी समझ रहे हूं कि हम mathematically, logically सब तरीके से greedy algorithm क्या होता है पहले ये जान लेते हैं उसके बाद ही हम अंदर move कर रहे हुए DP के साथ compare करते हैं से DP हमने देखी लिया बहुत सारी question करें उसके उपर कि DP के अंदर क्या होता है आप किसी पे जगे जाते हो तो आप उसके अंदर सारे सारे path में travel करते हो वहां से कोई ना कोई optimal solution होता है जो आप उपर return कर रहे हो तो राइट इस तरीके से हमारा कुछ DP काम करता है कि आपको अगर इस चीज़ के लिए answer निकालना है तो आप दौनों जगे जाओगे और जो भी optimal answer आएगा वह आप उपर return किया जाएगा इन दौनों में से एक optimal answer होगा और यही सेम चीज़ हर जगे हो रही थे इसलिए से top-down approach के अंदर भी same logic काम करता है bottom-up के अंदर भी same logic काम करता है लेकिन greedy अलग है greedy में क्या होता है आपके पास अगर multiple path बन भी रहना तो भी आपको पता होता इस जगे पर कि मुझे कौन से वाले path में जाना है ठीक है आपको पहले ही पता होगा और आप वहाँ पर एक सोचा समझा decision लोगे calculated decision लोगे कि मुझे इस set जाना चाहिए तो फिर आप इस direction में आते हो उसके बाद आप यहाँ से इस direction में जाते हो ठीक है तो आप हर step के ऊपर calculated decision लेते हो कि यहाँ मुझे इस set जाना चाहिए क्योंकि यहाँ से मुझे दिख रहा है optimal answer मिल रहा होगा तो यह होता हमारा gradient algorithm यह होता हमारा DP जहां पर आप सभी cases के लिए solve कर रहे होते हो तो आप लोगो थोड़ा थोड़ा clear रोन लगया होगा पाकि हम यह examples देख रहे होंगे बाकिसारे हम question कर रहे होंगे वहां से भी clear होगा एक छोटा था example और लेते हैं suppose को आपको कुछ denomination दे रखी है तो पांच के लिए solve करता हो दस के लिए एक लिए लो तो इससे तो इसका 23 आगया answer और यहां पर यह काम करेगा लेकिन सभी denomination के लिए यह काम नहीं करेगा इसका मतलब एक और चीज ग्रीडी देखने में लगते है वो intuitive अप्रोच है लेकिन हर जगे काम नहीं करती है किसी किसी standard problem में काम करती है और हम वो standard problems देखने वाले हैं ठीक है start करते हैं with this problem तो सबसे पहले problem statement की बात कर लेते हैं आपको कुछ intervals दे रखे and intervals के starting time और finishing time दे रखे हैं आपको तो यह zeroth interval है तो इसका starting time 1 है ending time 13 है यह first interval इसका starting time 4 है ending time 16 है and so on ठीक है starting and finish time दे रखे हैं इस तरीके से यहाँ पर आपको मैंने ऐसे समझाने का try कि यह बहुत सारे intervals हैं यह वो 5 intervals है वो मैंने यहाँ पर लिख दिया है आपको यह intervals इस तरीके से चूज कर रहे हैं such that आपको maximum disjoint intervals में सके हैं maximum disjoint intervals तो आप कौन को से intervals चूज कर सकते हो आप चाहो तो 4, 6, 7, 13 और 15, 19 यह चूज करोगे तो आपके पास 3 intervals होंगे जो की अलग-अलग है disjoint है जो की overlap नहीं कर रहे है 4, 6, 7, 13 साथ overlap नहीं करेगा और 15, 19 साथ भी overlap नहीं करेगा आप और भी multiple तरीके से चूज कर सकते हो suppose को आप यह वाला interval चूज कर लो 1, 13 वाला तो 1, 13 वाला चूज कर लोगे तो ना तो आप यह चूज कर पाऊगे ना यह चूज कर पाऊगे ना यह चूज कर पाऊगे ठीक है 12, 2 and 4 तो छोड़ी जोब कौन सी है? यह दोनों छोड़ी जोब है, इन दोनों से कोई भी एक चूज कर लो और उसके पीछे लॉजिक क्या है? यह काम क्यों करेगा? यह काम इसली करेगा क्यों कि आप अगर बड़ी जोब चूज कर लोगी तो वो जादा के साथ ओरलाप कर रही होगी, ठीक है? तो यह एक तरीका है, लेकिन यह तरीका में देख लो टाइम कॉपलेक्श्टी कितने आ रही है? तो यहाँ पर worst case में वारी Big of N स्को टाइम को प्लेक्श्टी आ सकती है, क्या इससे हम बैटर कर सकते हैं, क्या इससे हम Big of N में कर सकते हैं, तो आपको दिखिए हैं, हाँ इससे हम कर सकते हैं, बस एक logic हमें चेंज करना अपना, अब अगला logic कि यहाँ पर यह बन सकता है कि आ यह वाली activity जो है, उसका starting time सबसे कम है, लेकिन हमें नहीं पता है कि खतम काम पे हो रही है, तो आप अगर यह चूज कर ली तो आप बहुत सारी activity साथ overlap कर रहे होगे, आपके पास answer कम आएगा, तो यह वाला तरीका आप फेल हो रहा है, हमें देख रहा है, intuitively फेल हो रहा है, तो दूसर तरीका हो सकते है, कि आप लोग ending time के साब से sort कर लो, और जो activity पहले खतम हो रही है, उसको चूज करके देखो, और वो intuitively समझ में भी आएगा, कि हाँ क्यों हो रहा है, मैं आपको बताऊंगा अभी, अगर आप लोग ने उस activity को चूज किया, जो सबसे पहले खतम ह हो रही है, तो यह वाली activity से पहले खतम हो रही है, तो आपने यह चूज कर ली, तो आपने यह चूज कर ली, उसके बाद अगली कौन सी activity खतम हो रही है, यहाँ पर दो activities खतम हो रही है, तो आप बहले देखोगी कि इस वाली को चूज कर सकता हूँ, इसको चूज कर सकता तो यहाँ पर मैंने तीन activities चूज कर ली जो कि मेरा optimal answer भी है लेकिन क्या ये हमेशा काम करेगा ये question है ये एक proof है क्या ये हमेशा काम करेगा वेल आप समझ सकते हूं logically अगर समझोगे तो कैसे समझ सकते हूं कि जो activity पहले खतम हो रही है वो कम chances होंगे उसके बाकिसारी activities साथ overlap करने के ठीक है तो mathematically से हम इस तरी की समझ सकते हैं suppose कर आपके बास दो answer है दो solution है पहला है A solution दूसरा है B solution A solution के अंदर मैंने क्या क्या उस activity को choose किया जो पहली activity है when we are sorting by the end time और b के अंदर मैंने पहली वाले को choose नहीं किया मैंने किसी और को choose कर लिए मैंने suppose कर ऌफ कहत को choose कर लिए अब ये तो बात पक्की है कि जो kth है वो first वाली तो नहीं है तो इसका उन्डिंग time है वो first वाली के ending time से ज़ादा होगा और मैं यह assume कर लिता हूँ कि इस वाले से मेरा जाधा answer आ रहा है N2 is greater than N1 suppose करो इस से मेरा जाधा answer आ रहा है अगर यह बात proof हो जाते है कि इस से मेरा जाधा answer है तब तो भाई यह वाला जो मैंने तरीका कराता है एकदम गलत है लेकिन अगर यह बात प्रूफ जाते है कि नहीं यह बात गलत है तो इसका मतलब A वाले तरीके से यह answer आएगा यह बात ठीक्या तो ज़रा समझते हैं क्या यह बात सही की नहीं है suppose करो B वाले set में से मैं K को हटा देता हूँ तो मेरे पास total बचेंगे N2-1 इतने intervals बचेंगे यह N2-1 इसको हटा के मैं 1 वाले interval को add कर सकता हूँ क्या इसके अंदर आप बोलो कि हाँ कर सकता हूँ क्यों कर सकता हूँ तो मेरे पास answer आएगा N2 बता क्यों इसको हटा के मैं इसको choose कर सकता हूँ क्योंकि मुझे पता है इसका ending time इसके ending time सो जाता है इसका मतलब यह पहले ही start हो रही होगी इसका मतलब अगर मैं इसको remove कर दूँ तो बाकि सारी activity B के अंदर तो इसके बाद ही start हो रही होगी इसका मतलब के के बाद वाली कोई भी activity 1 के साथ overlap नहीं करनी वाली K plus 1 activity ही नहीं करेगी 1 के साथ overlap तो बाकि से तो करेंगी यह नहीं तो इसका मतलब मैं इस वाली activity को हटाके 1 वाली activity को choose कर सकता हूँ अगर मैंने 1 वाली activity को choose कर लिया तो मैं फिर इस रास्ते से क्यों जाओंगा यह optimal answer हो भी कर सकता है मेरा अगर मैंने 1 वाली को choose कर लिया तो मैं इसी answer से ना चले जहाँ, यहां से मेरे पर ज़्यादा answer आ रहे हैं, जहां मेरे पर ज़्यादा option मिल रहे हैं इसका मतलब one वाले को choose करके, पहले activity को choose करके ही, आप लोग optimal answer लेके आ सकते हो, तो इस तरीकिसे हमारे यहां पर logic भी प्रूफ हो जाता है, अब ज़रा सक कोड देख लेते हैं कि कोड कैसे काम करेगा, उसके बाद उसके हम dry run कर रहे होंगे, CI sample के उपर, तो हम आगे अपने editor क के अंदर, यहां सबसे पहले एक answer नाम का error list बना लिए है, मैंने जिसके अंदर में सारे-सारे answer वाले intervals डाल रहा होंगा, यह question है, geeks-for-geeks के उपर maximum meeting in a room, तो basically एक room दे रहा है, आपको उसके अंदर starting time और ending time दे रहा है, multiple meetings के, तो उस room के अंदर आप लोग कितनी meetings कर सकते हो वही question है, basically same question है, activity selection, तो आपको यहां पर again array दे रहा है, starting time और finishing time के साफ से देख रहे हो, starting और finishing time, यहां पर 6 activities दे रहा है, और output के अंदर आपके 1, 2, 4, 5, यह वाली activities है, 1 वाली, 2 वाली, 4 वाली और 5 वाली, तो यहां पर हम count नहीं बतार, यहां पर हम answer भी बतारें कि answer के अ activities आने वाली है, तो उसके लिए मैंने आपर array list of answer बना लिया, एक integer array, और यह हमारा array बनाना पड़ा, मुझे, मुझे अलग से बनाना पड़ा, क्योंकि यहां पर मुझे sort करना है, finishing time के basis पर, अगर मैं इस array को finishing time के basis पर ऐसे sort करेता हूं, तो उपर वाली starting array के साथ मेरी matching नही देंगा, तो उसके लिए मुझे यहां पर एक अलग से array बनाना पड़ा, कोई दिक्कत वाली बात ने उसके अंदर, मैंने इसका size 3 रखा है, क्योंकि एक index, जो 0th index है, उसके अंदर मैं index रखने वाला हूं, तो उसको हम fill कर देते हैं, इस वाले array को, ठीक है, यह 2D matrix जो है, तो इसके अंदर शुरुआत वाली जो index है, 0th index है, उसके अंदर तो मैं index को रख लूँगा, I plus 1 करके रहा हूं, क्योंकि यहां पर जो यह answer मांग रहे हैं, वो I plus 1 करके मांग रहे हैं, one based indexing करके answer मांग रहे हैं, तो इसलिए मैंने आपर I plus 1 रख लिया है, हर index के उपर, उस इसके अंदर हमें अपना custom comparator pass करना पड़े का right, तो मैंने आपर इस तरह के से इसको lambda के उसके बना दिया, आप चाहो तो new comparator, उसके बाद compare to method को override कर सकते हो, लेकिन comparator जो interface है, उसके अंदर अगर एक ही method होता है, यह मैं पता lambda के अंदर अगर एक interface के अंदर एक ही method है, तो उसको आप लोग directly lambda के अंदर इस तरह के से convert कर सकते हो, तो यह क्या कर रहा है, यह इस 2D array को ले रहा है, और इसके अंदर जितने भी 1D arrays है, यह O नाम के जितने भी 1D arrays हैं, उनको यह O2 के basis पर sort कर रहा है, O2 का मतलब finishing time के basis पर sort कर रहा है, तो इससे हमें सारे finishing time के basis पर सारे erase auto के मिल देंगे, उसके बाद मैंने बनाया है एक pointer R, ठीक है, R, जो बेसिकली बतागा, अभी फिलाल जो activity हमने चूज कर रखी है, उसका ending time कितने है, R, मतलब right, तो मैंने फिलाल first activity चूज कर लिए, first activity मैंने बताए कि हाँ first activity से चूज करके आगे बढ़ो, काम करेगी आपकी, ठीक है, यह first activity कौन सी है, यह first activity वो है, जिसका finishing time सबसे कम है, तो इस activity को चूज करके आगे बढ़ो, आपका optimal answer आई गए आगा, यह हम देख चुके हैं, तो इसके बाद हम first से start करेंगे, zero को तो हमने चूज करी लिया है, उसको हमने answer में भी डाल लिया है, मैं answer में डालता हूँ 00, which is the index, 0th position पर index रखा हूँ है, उसके बाद मैं first activity से start करूँगा, मैं check करूँगा, क्या इस activity का starting time, मेरे current activity, जो मेरी अभी फिलाल activity चल रही है, उसके finishing time से बढ़ा है क्या, अगर बढ़ा है, इ इसको sort भी कर देते हैं, क्योंकि इनको answer में चाहिए था, output array के अंदर देखोगे, तो इनको जो array चाहिए था, output वाला, वो sorted चाहिए था, तो उसलिए मेरे को यहाँ पर sort करना पड़ा, तो इसको मैंने sort भी कर लिया, उसके बाद हम इसे return कर देंगा, ठीक है, इसे run करते हैं यह काम करेगा, और अब जो समझ लेते हैं, कि यह कैसे तरीके से काम कर रहा है, तो सबसे पहले तो मैंने अपना 2D array बनाया है, यह मेरा 2D array है, उसको मैंने sort कर लिया है, sort किसके basis पर किया, finishing time के basis पर sort किया, ठीक है, तो यह मेरा finishing time है, आप देख रहे हो, यह sorted है, और यहाँ पर मैंने indices store करके, यह मेरे starting timing ले, इनके corresponding, तो मैं पहली वाली activity पर जाऊंगा, इसको मैं चूज कर लूँगा, और मेरा R हो जाएगा, जो इस वाली activity का finishing time है, which is 6, इस activity को मैं अपने answer pool के अंदर भी टालूँगा, मेरा answer वाला जो array list है, उसके अंदर में इस activity को टालूँग मेरे current finishing time से ज्यादा है, क्या तो हाँ है, तो इसको हम चूज कर लेते हैं, और अभी मेरा ending time हो जाएगा 13, और इसको चूज कर लेते हैं, तो 3 भी हमारा answer array के अंदर आ जाएगा, और आपको देखी भी रहोगा, इस 7 से 3 वाली activity को हम चूज कर सकते हैं, इसको चूज करने के time है, और इसको मैं include कर लूँगा, तो इसका index 5 है, तो मैं 5 को include कर लूँगा, और फिर मैं इसको sort कर दूँगा, क्योंकि हो सकता है कि यह sorted order में ना मिले मुझे, तो इसको मैं sort कर दूँगा, और उसके बाद मैं return कर दूँगा, तो इस तरीके से काम कर रहा है, code भी काम कर रह झाल झाल